Hello what is up guys, कैसे हैं आप सभी लोग? Welcome back to my channel. So आज मैं वापस से आ चुका हूं Minecraft की एक नई वीडियो के साथ और आज मैं आप सभी को और एक ट्यूटोरियल देने जा रहा हूं जो कि Minecraft pocket edition, bedrock edition और एक्सबॉक्स एडिशन में काम करता है, और वो है Minecraft में कैसे हम एक gold farm, efficient gold farm बना सकते हैं। या गाइस, सो शुरू करते हैं और बढ़ते हैं वीडियो की ओर। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं मेरे हॉट बार में जितना सब सामान है वो सब सामान हमें चाहिए जो कि इम्पोर्टेंट है, और फिर हम शुरू करते हैं अपना video. So let's go guys. पहले हम लोग को यहाँ पे कुछ डबल चेस्ट यहाँ पे लगा देना है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे हम लोग को इस चेस्ट को कनेक्ट कर लेना है इस हॉपर से कुछ इस तरीके से। हम लोग को इसको कुछ इस तरीके से बना लेना है जिससे कि ये एक दूसरे में फनल करके सीधा चेस्ट में फनल। सो ओके गाइज, इसको हम लोग को फोर बाय फोर का बनाना है। सो हम लोग को और एक डबल चेस्ट लगाना पड़ेगा और इसके पीछे और चार हॉपर फिक्स करने पड़ेंगे कुछ इस तरीके से, जिससे कि ये हमारा फोर बाय फोर का एक अच्छा एरिया बन जाए। ये देख सकते हैं आप लोग, पीछे में और एक लेयर लगा दिया हूँ जिससे कि मैं भूल गया था फोर बाय फोर करना है और मैं गलती से वो कर दिया था। सो लेट्स गो गाइस, ये होने के बाद अभी हम लोग को चारों तरफ से 25 ब्लॉक्स अप जाना है। सो, मैं शुरू करता हूँ कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से मेरे को ऊपर जाना है और इसको कवर कर देना है। सो, मैं इसको 25 ब्लॉक्स ऊपर लेके चलता हूँ। 1 2 3 4।
Five six seven eight. So okay guys, मैं काम करता हूँ, मैं जल्दी से जल्दी इसे कंप्लीट करता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ।
सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं ये 25 ब्लॉक्स तक ऊपर ले चुका हूँ मैं, और यहाँ पे मुझे और एक लेयर हॉपर्स का ऐड करना पड़ा क्योंकि इससे मुझे फोर बाय फोर का बनाना था। सो, ये होने के बाद गाइस अभी हम लोगों को ये पूरे इस एरिया को इस तरीके से कुछ ग्लास से कवर अप कर देना है ये सामने वाले को, जिससे कि थोड़ा लुक भी अच्छा आए और हमारा इस हम लोग इस फार्म को अच्छे से क्लियरली देख भी पाएँ। सो लेट्स गो गाइस, मैं इसको कंप्लीट करता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं मैं इसको ग्लास से कवर अप कर चुका हूँ और अभी हम मुझे एक काम करना है जो कि मैं भूल गया था। यहाँ पे एक एक स्लैब ऐड करना है। ये आपकी मर्जी है गाइस, अगर आप चाहें तो ऐड कर सकते हो वरना मत कीजिएगा। अभी हम लोगों को ऊपर पे एक प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेगा जो कि होगा नाइन बाय नाइन का। I don't know nine by nine का, बट मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार किस हिसाब से बनेगा। सो लेट्स गो गाइस, कुछ इस तरीके से मुझे यहाँ से नाइन ब्लॉक इधर को, मतलब ऑल चारों डायरेक्शन में नाइन ब्लॉक्स खींचना है कुछ इस तरीके से।
Four five six seven eight और ये नाइन। कुछ इस तरीके से गाइस खींचना है। तो मैं जल्दी से जल्दी खींचता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, ऐसे नाइन ब्लॉक्स चारों तरफ खींच लेना है और उसको फिर एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से। कुछ इस तरीके से फ्रेम दिखेगा और फिर कुछ इस तरीके से दिखेगा इसको फिलअप करने के बाद। सो लेट्स गो गाइस, अभी हम लोग को, अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ है। अभी हम लोग को इस ब्लॉक पे, ये जो नाइन्थ ब्लॉक है, इस ब्लॉक पे रख के आगे सिक्स ब्लॉक बढ़ा देना है कुछ इस तरीके से।
Two three four five and six.
ऐसे ही चारों डायरेक्शन में बढ़ाना है और चारों डायरेक्शन में ऐसे ही पूरा प्लेटफॉर्म बना देना है। सो, इसमें बहुत टाइम लगेगा। सो लेट्स गो गाइस, मैं इसे कंप्लीट करता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। एंड येस गाइज, मैं आपको और एक चीज़ बताना भूल गया, भूल नहीं गया, वो मैं गलती से छूट गया। सो, ये गाइज सिक्स ब्लॉक नहीं सेवन ब्लॉक खींचना है, जिससे कि हम लोग यहाँ पे एक बॉर्डर क्रिएट कर सके। सो ओके गाइज, कुछ इस तरीके से बना लेना है और यहाँ पे ये जो सेवन्थ ब्लॉक है, यहाँ पे हम लोग को एक बॉर्डर खींच देना कुछ इस तरीके से, जिससे कि हम लोग यहाँ पे वाटर बकेट प्लेस कर सकें और जितना भी हम लोग का ज़ॉम्बी पिगलिन स्पॉन होंगे यहाँ, वो सब अंदर जा सकें। सो, कुछ इस तरीके से हम लोग बॉर्डर बना लेते हैं और यहाँ पे कॉर्नर पे कुछ इस तरीके का वी शेप का ऊपर में बना लेंगे। सो लेट्स गो गाइस, मैं जल्दी से जल्दी इसको कवर अप करता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। सो ओके गाइस, ये होने के बाद अभी हम लोग उनको यहाँ पे कुछ इस तरीके से वाटर बकेट प्लेस करना है, जिससे कि ये सीधा नीचे चला जाए। सो, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से करने से धीरे धीरे नीचे आया जा रहा है। सो लेट्स गो गाइस, मैं जल्दी से जल्दी कुछ इस तरीके से फिलअप कर देता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। जैसा कि ये देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पे, और ये ध्यान रखना है गाइस, यहाँ पे कहीं पे भी इन्फिनाइट सोर्स नहीं बनना चाहिए, वरना पानी फ्लो नहीं करेगा और ये मिडल तक जाएगा नहीं।
सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये स्ट्रीम बना देनी है। उसके बाद इस जगह पे ये सिक्स्थ नंबर ब्लॉक, मतलब ये हमारा जो नाइन्थ नंबर ब्लॉक पे हम लोग शुरू किए हैं, यहाँ पे करीबन तीन ब्लॉक का हाइट लेके, जिससे कि अगर भी वो स्पॉन हो कुछ इधर से वो चला जाए, तो हमें यहाँ पे तीन ब्लॉक का हाइट पे एक पोर्टल बना लेना हम लोग को चारों तरफ से, कुछ इस तरीके से। और ये पोर्टल 22 बाई 22 का होना चाहिए, कुछ इस तरीके से। सो ये देख सकते हो गाइस, कुछ इस तरीके से एक पोर्टल बना लेना है। और मैं इसको एक बार लाइट अप करके भी दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से ये लाइट अप हो जाएगा। और याद रखना गाइस, इससे ज़्यादा मत बनाना वरना ये पोर्टल ऑन नहीं होगा। सो लेट्स गो गाइस, मैं जल्दी से जल्दी चारों तरफ इसी हाइट का एक और पोर्टल बना लेता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से पोर्टल बना लेना है। और आपको मैं एक बार लाइट अप करके भी दिखा देता हूँ कि ये किस तरीके से दिखता है। ये देखो गाइस, किस क्या खतरनाक लग रहा है। मेरा बस चलता ना गाइस, मैं अगर ये काम करता तो मैं ये ऊपर और नीचे दोनों को ये कर देता। कोई ना चलेगा। ये देखो एक पिगलिन जैसे गिरा। अगर आपको ये टेस्ट करना है कुछ इस तरीके से, ये क्रिएटिव मोड में ऐसे टूट जाता है, लेकिन ये हमें सर्वाइवल मोड में ऑब्सीडियन तोड़ना पड़ता है। सो संभल के ये पोर्टल बनाना गाइस, जिससे कि आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं हो। देखो गाइस, ऐसे ही बार बार अगर ये होता रहेगा तो ये धीरे धीरे स्पॉन मतलब आ, होते अंदर चले जाते हैं। अरे जा। तो मैं यहाँ पे एक काम करूँगा गाइस, यहाँ पे ट्रैप डोर्स लगा दूंगा जिससे कि वो लोग आराम से नीचे जा सकें। सो लेट्स गो गाइस, इतना काम होने के बाद अब हमारा नेक्स्ट चालू होता है, जिससे कि हम ये पोर्टल बार बार ऑन ऑफ होता रहे। सो लेट्स गो गाइस, शुरू करते हैं और उसके लिए मैं सामान लाता हूँ और फिर आपसे मिलता हूँ। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे नीचे में कुछ नया चीज़ आ गया, जैसे ऑब्जर्वर हुआ, लावा हो गया, ट्रैप डोर हो गया and dispenser. So let's go guys. अरे यार, और एक चीज़ लाना भूल गया, एक मिनट गाइस, मैं वापस से आपसे मिलता हूँ। सो ओके गाइस, मैं आ चुका हूँ, मैं रेड स्टोन भूल गया था, वो लेके आ चुका हूँ। सो लेट्स गो, शुरू करते हैं। सो, आपको जैसे कहीं भी इस एक साइड ले लेना है और वहाँ पे कुछ इस तरीके से, ओ, ओ सॉरी सॉरी वेरी सॉरी, ये नहीं करना था, ये गलती से टूट गया गाइस। ओके, सो कुछ इस तरीके से एक साइड ले लेना है और यहाँ पे सिक्स ब्लॉक्स तक इसको एक्सटेंड कर लेना है। Two three four five six and seven, I mean इसको छोड़ के सिक्स ब्लॉक्स तक ऐसे एक्सटेंड कर लेना है। ऐसे ही हम लोग को चारों तरफ कर लेना है कुछ इस तरीके से।
कुछ इस तरीके से जैसे कि आप सभी लोग देख।
पा रहे हैं कुछ इस तरीके से हम लोग को चारों तरफ़।
सो ओके गाइस, ये होने के बाद अभी हम लोग को एक काम करना है। यहाँ पे अभी हम लोग को ऑब्जर्वर्स लगाना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पे एक ऑब्जर्वर और इधर छः ऑब्जर्वर्स
कुछ इस तरीके
से ऑब्जर्वर्स लगा देने हैं गाइस चारों तरफ। सो मैं चारों तरफ जल्दी से जल्दी ऑब्जर्वर्स लगाता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बना लेना है। अब उसके बाद इसको चारों तरफ से ऐसे कवर अप कर लेना है कुछ इस तरीके से, जिससे कि ये ना दिखे। हाँ गाइस, ऐसा ग्लिच तो आता ही रहेगा, इसलिए आप लोग कुछ इस तरीके से इसको कवर अप कर दे जिससे कि ये कुछ इस तरीके से ही हो जाए। अब इसको टू टू ब्लॉक्स हाइट पे इसको कवर अप कर देना कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे नीचे वाला ब्लॉक को छोड़ के ये ऊपर वाले में सिर्फ आपको ब्लॉक्स डाल देना। अब आता है नेक्स्ट काम। हम लोग यहाँ पे नीचे चलेंगे और यहाँ पे कुछ इस तरीके से चारों तरफ, मतलब इस लाइन पे ट्रैप डोर लगा देंगे और ये सारे ट्रैप डोर्स को कुछ इस तरीके से खोल देंगे। और फिर यहाँ पे हम लोग पूरा बीचों बीच, बीचों बीच तो नहीं, यहाँ पे हम लोग लावा डाल देंगे जिससे कि ये पोर्टल लाइट अप हो जाएगा। अभी मैं ये पोर्टल को बंद कर दे रहा हूँ जिससे कि बाद में प्रॉब्लम ना हो। और ये पोर्टल को अभी तोड़ देता हूँ क्योंकि बार बार अगर ये पोर्टल ऐसे ही रहेगा तो हम लोग को बार बार नेदर हम लोग चले जाएंगे। सो लेट्स गो गाइस, मैं चारों तरफ इसको बनाता हूँ और फिर आगे आपको बताता हूँ क्या करना है। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं मैंने चारों तरफ से इसको बना लिया है। और हाँ गाइस, मैं यहाँ पे एक गलती कर दिया था, यहाँ पे सात होना चाहिए था, मैं गलती से छः कर दिया था, तो उसको मैंने सही कर दिया है। अब बारी है बनाने का अपना, जिससे कि ये पोर्टल बार बार टूटेगा। और वो बनाने के लिए हम लोग को यहाँ पे कुछ इस तरीके से एक सिस्टम बनाना पड़ेगा। सो लेट्स गो गाइस, मैं वो सिस्टम दिखाता हूँ। यहाँ पे हम लोग को चार ब्लॉक ले लेना है कुछ इस तरीके से, और यहाँ पे हम लोग को एक डिस्पेंसर लगाना है, और फिर यहाँ पे एक रेडस्टोन लगाना है, और फिर एक ऑब्जर्वर कुछ इस तरीके से, जो हाँ अब हुआ कुछ इस तरीके से हम लोग उनको ऐसे लगा देना है। और यहाँ पे हम लोग उनको वाटर भर देना है, जैसे कि ये बार बार वाटर ऐसे डिस्पेंस करता जाए। और मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। और यहाँ पे हम लोग डल जा, लावा डाल देंगे, जिससे कि ये बार बार ये देखो ऐसे लाइट अप होता रहेगा और वो टूटता रहेगा। कुछ इस तरीके से, ये देखो कुछ इस तरीके से ये स्पॉन होते रहेंगे। अगर ये बार बार टूट के बनता रहेगा। ये देख सकते हो गाइस, अब ये प्रॉपरली काम कर रहा है। और ये देखो किस हिसाब से ये आए जा रहे हैं। और अगर ये चारों तरफ ऐसे हुआ तो कितने सारे स्पॉन ना होंगे गाइस। सो लेट्स गो, मैं इसको पहले ये करता हूँ और फिर चारों तरफ इसी सिस्टम को बनाता हूँ और फिर आप लोगों से मिलता हूँ। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बना दिया है। अब इसके अंदर चारों तरफ मैं वाटर भर लेता हूँ पहले और फिर इसको शुरू करते हैं। सो ओके गाइस, चारों तरफ मैंने भर दिया है। अभी हम लोगों को यहाँ पे चारों तरफ ऊपर में लावा डाल लेना है। कुछ इस तरीके से लावा हम लोग डाल लेते हैं और इसको लाइट अप कर लेते हैं। सो ओके गाइस, जैसा कि आप सभी लोग देख सकते हैं ये लाइट अप हो चुका है। अभी हमारा नेक्स्ट काम है इसको शुरू करना। सो लेट्स गो गाइस, ये फार्म को शुरू करते हैं और देखते हैं कि कैसा काम कर रहा है। और हाँ गाइस, ये फार्म को कभी बार बार ऑन मत छोड़ देना, वरना बहुत लैगी हो जाएगा तुम्हारा वर्ल्ड। और हो सके तो इसका रेडस्टोन कम से कम, ये देखो गाइस कितना अमाउंट में नीचे गिरे जा रहे हैं। ये देखो तुम्हारा एफिशिएंट, ये एफिशिएंट, ये देखो कैसे नीचे गिरे जा रहे हैं। तो अभी पाँच दस मिनट ही सिर्फ हुआ है। लेट्स गो चेकआउट करते हैं। ओ भाई साहब, ओ भाई, चलो थोड़ी देर ए एफ के रहते हैं और फिर पता करते हैं कि ये कितना देर में कितना दे सकता है हमें। सो लिटरली गाइस, मैं यहाँ से कुछ देर से खड़ा हूँ and it's insane farm. Oh my god, it's insane. Let's go. आप देख सकते हैं गाइस ये कितना सारा स्पॉन किए जा रहा है। अब मैं आपको एक बार इसके पास जाके दिखा देता हूँ कि कितना हुए हैं। Let's go. Insane, oh my god, literally guys क्या एफिशिएंट फार्म है, ये देख सकते हो भाई साहब।
सो ओके गाइज, आज के लिए बस इतना ही। Hope you guys enjoyed this video. अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी प्लीज़ लाइक करो, share करो and let me know in the comment section कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। अगर इसका ये मैसिव फार्म है, अगर इसका मैसिव से भी मैसिव फार्म अल्ट्रा मैसिव देखना है तो स्टे ट्यून गाइस, मेरा सर्वाइवल वर्ल्ड में मैं इससे भी बड़ा फार्म बनाऊंगा, तो उसके लिए आपको मेरा एक काम करना पड़ेगा जो कि है सब्सक्राइब करना पड़ेगा। गाइस हम लोग टू के और की बढ़ते जा रहे हैं, टू के और की, तो प्लीज़ कर दो यार। लेट्स गो गाइस, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक करो, share करो and subscribe to my channel. Thanks for watching, bye bye.